हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 2025 में बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं उन सभी के लिए आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक सेकेंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। देखिए, आज हम सामाजिक विज्ञान का एक प्रकार का viral paper को यहाँ पे हल करेंगे। यहाँ पे सामाजिक विज्ञान के जितने भी प्रश्न हैं साथ में आपको हल कराएंगे और इसके साथ में आपको मानचित्र से संबंधित जो बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं मानचित्र भर के आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। तो वीडियो को आप एक सेकेंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे लिखा होगा समय, ठीक है। ये जो समय मिलता है आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है और जो आपका सामाजिक विज्ञान का पेपर रहेगा टोटल सत्तर नंबर का पेपर होता है। इसके कुछ सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, यहाँ पे आपको सामान्य निर्देश कुछ बता देते हैं। देखिए, पहला निर्देश आपका क्या रहेगा कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहेगा परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है। आपको पंद्रह मिनट तक इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। अगला निर्देश क्या है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य रहता है। यह प्रश्न पत्र दो खंडों अ व ब में विभाजित रहता है, ठीक है। तो ये जो प्रश्न पत्र रहेगा आपका दो खंड अ और ब में विभाजित होगा। साथ में क्या होता है आपका यहाँ पे देखिए कि खंड अ में 20 अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। इनका उत्तर जो होगा आपको ओ एम आर सीट पर देना होता है, ठीक है। देखिए, आपका अगला निर्देश क्या है कि ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं, इरेजर एवं वाइटनर का प्रयोग नहीं करना रहता है। यदि आप ओ एम आर सीट एक बार भर देंगे तो उसे आपको काटना नहीं है, न उस पर इरेजर न वाइटनर, इन सभी का प्रयोग आपको दोबारा उस पर नहीं करना रहता है। अगला निर्देश क्या है कि खंड ब है, पचास अंकों का खंड ब रहेगा। इसमें दो प्रकार के प्रश्न रहेंगे, वर्णनात्मक फर्स्ट रहेगा, वर्णनात्मक सेकेंड, और मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न पूछे जाएंगे जो उनतीस क है और उनतीस ख है। तो मानचित्र वाले सवाल भी आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित किए गए हैं। अगला निर्देश आपके है कि दिए गए मानचित्रों को प्रश्न पत्र से फाड़ कर उन पर उत्तर अंकित कीजिए तथा मानचित्रों को उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ आवश्यक संलग्न करें। अगला निर्देश देखिए आपका क्या है कि दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से प्रश्न लिखने के लिए दिए गए हैं। इसके कुछ सामान्य निर्देश है जिसे आपको पहले से जानना जरूरी होता है। जितना निर्देश आपको बताए हैं सेम टू सेम यही निर्देश बोर्ड के एग्जाम में भी आपको देखने के लिए मिलेगा। अब देखिए यहाँ से आपका प्रश्न स्टार्ट होता है खंड अ। यहाँ पे सभी प्रश्न आपको हल कराएंगे फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका बहुविकल्पी प्रश्न है, जो टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, टोटल 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। आपका पहला प्रश्न क्या है कि फ्रांस की क्रांति कब प्रारंभ हुई। अब ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सत्रह सौ उन्यासी, सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ अस्सी और सत्रह सौ निन्यानवे। इसमें से चार ऑप्शन है, तो इसमें से आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा। यहाँ पे देखिए फ्रांस की जो क्रांति हुई थी कब आरंभ हुआ था, तो यह हुआ था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को एक जगह जरूर लिख लीजिए। यही प्रश्न आपको दो हज़ार जो पच्चीस में बोर्ड का एग्जाम होने वाला है, यही सब प्रश्न दोबारा आपको देखने के लिए मिलेगा। अगला क्या है कि नेपोलियन संबंधित था, तो नेपोलियन किस देश से संबंधित था आपको बताना है। ऑप्शन है आपका कि फ्रांस से, जर्मनी से, इटली से या उपयुक्त में से किसी भी देश से नहीं था। तो नेपोलियन जो संबंधित था फ्रेंड्स आपका फ्रांस देश से था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है, जालियांवाला बाग की घटना कब हुई। ठीक है, देखिए ऑप्शन है आठ अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस और पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। देखिए तीसरा प्रश्न है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। तो फ्रेंड्स आप सभी को इन प्रश्नों को आप जरूर याद रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जालियांवाला बाग जो घटना हुई थी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है। ऑप्शन है बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, शरद चंद्र चटर्जी हैं या अवनींद्रनाथ टैगोर हैं। तो वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब आपको हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी जी। तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी द्वारा लिखा गया है जो वंदे मातरम गीत। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, पांचवा नंबर का देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी। ऑप्शन है उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस या उन्नीस सौ चौवालीस। ठीक है, तो देखिए आईएमएफ की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्रा कोष होता है उसकी जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। अगला छठवां नंबर का देखिए, भारत में कितने संघ राज्य क्षेत्र यानी केंद्र शासित प्रदेश की संख्या पूछता है। देखिए यहाँ से दो आपसे सवाल हर साल पूछता है। एक राज्यों की संख्या भारत में कितना है तो आप याद रखिएगा अट्ठाईस, और केंद्र शासित प्रदेश पूछे आपसे, केंद्र शासित प्रदेश, ये प्रश्न दोनों में से कोई एक ना एक प्रश्न आ जाता है। तो टोटल कितने हैं, आठ हैं। ठीक है, तो भारत में कितने संघ राज्य क्षेत्र यानी केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितना है, तो टोटल आठ है। अगला देखिए सातवां नंबर का, कि संघीय शासन प्रणाली में शक्तियों का विभाजन होता है। ऑप्शन है केंद्र एवं राज्यों के मध्य होता है, एक राज्य में एक अन्य राज्यों के मध्य होता है, विधायिका एवं कार्यपालिका के मध्य, विधायिका एवं न्यायपालिका के मध्य होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो संघीय शासन प्रणाली जो शक्तियाँ हैं ना, उसका जो विभाजन होता है केंद्र में और राज्य दोनों के मध्य में किया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि संघीय शासन प्रणाली में शक्तियों का जो विभाजन होता है केंद्र एवं राज्यों के मध्य होता है। अगला देखिए आठवां नंबर का क्या है आपका, वियना की संधि कब हुई थी। ठीक है, अब ऑप्शन आपके सामने चार ऑप्शन है, देख लीजिए, 1814 में हुआ था या 1815 या 1816 या 1817 ईस्वी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे वियना संधि है ना, तो वियना संधि आप याद रखिएगा कि वियना संधि जो हुआ था 1815 ईस्वी में हुआ था। इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि वियना संधि जो हुआ था 1815 ईस्वी में हुआ था। इस प्रश्न को साथ में याद रखिएगा। अगला देखिए कि भारत में पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी। इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स कि भारत में पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी। ऑप्शन देख लीजिए पहले 1980 में या 1990 या उन्नीस सौ बानवे या 2004 में। तो भारत में जो पंचायती राज की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि भारत में पंचायती राज की स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए दसवां नंबर का कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख चुनौती है, यानी कि क्या चुनौती भारत के सामने है। तो क्षेत्रीय असंतुलन, सामाजिक तनाव व हिंसा, दल बदल। तो जो भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख जो चुनौतियां देखी जाती है, क्षेत्रीय या क्षेत्र के बीच में जो असंतुलन है वो भी देखा जाता है, सामाजिक तनाव और समाज में जो हिंसा हो रहा है वो भी देखा जाता है, और दल बदल भी देखा जाता है। ये सब क्या है, भारतीय लोकतंत्र के एक सम्मुख चुनौतियां हैं। तो उपयुक्त में से इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, चारों ऑप्शन इसका सही है। अगला देखिए प्रश्न आपका ग्यारह नंबर का कि लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है। ठीक है, लौह अयस्क किसके अंतर्गत रखा गया है, नवीकरणीय योग्य है या प्रवाह है या जैव है या अनवीकरणीय योग्य है। देखिए लौह अयस्क जो है अनवीकरणीय योग्य संसाधन, इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अनवीकरणीय योग्य संसाधन का मतलब होता है कि जिस संसाधन का यदि आप एक बार प्रयोग कर लेते हैं और पृथ्वी से यदि एक बार समाप्त हो जाएगा तो दोबारा वह आपको अयस्क नहीं मिलेगा, तो वह कहलाता अनवीकरणीय योग्य संसाधन। जैसे लोहा एक बार यदि पूरे वह संसार से समाप्त हो जाए तो दोबारा लो, लोहा बनाना आसान नहीं है, इसको इसीलिए अनवीकरणीय योग्य संसाधन के अंतर्गत रखा गया है। तो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं।
देखिए बारह नंबर का सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, काली मृदा के बारे में पूछा है कि काली मृदा मुख्य रूप से किस राज्य में पाया जाता है। ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, राजस्थान, महाराष्ट्र या झारखंड। देखिए काली मृदा जो मुख्य रूप से जो पाया जाता है आपके महाराष्ट्र राज्य में पाया जाता है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला, कि महाराष्ट्र जो है वहाँ पे काली मृदा सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। अगला सवाल देखिए तेरह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सी एक फलीदार फसल है, यानी आपको बताना है कि फलीदार फसल आपका कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए दालें, मोटे अनाज, ज्वार या चावल। तो एक फलीदार फसल के अंतर्गत जो आता है आपका दो जो दाल होता है एक फलीदार फसल के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए, चाहे आप हाफ ईयरली एग्जाम देने जा रहे हो, चाहे आप 2025 का बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो, सभी एग्जामों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। साथ में आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अभी आपको मानचित्र से संबंधित जो सवाल बोर्ड के एग्जाम में कैसे करना है अभी आपको मानचित्र भर के बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए चौदह नंबर का सवाल आपका क्या है कि मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है। जो मोनोजाइट रेत होता है ना, इसमें पूछ रहा है कि जो मोनोजाइट रेत होता है उसमें क्या पाया जाता है, तो वो पाया जाता है मोनोजाइट रेत में थोरियम। तो याद रखिएगा कि जो मोनोजाइट रेत है उसमें थोरियम आपका खनिज पाया जाता है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है। यानी कि जब दो देशों के बीच में व्यापार किया जाता है तो उसे कौन सा व्यापार कहेंगे? आंतरिक व्यापार कहेंगे, बाहरी व्यापार कहेंगे या स्थानीय या अंतर्राष्ट्रीय। देखिए जब दो देशों के बीच में यदि व्यापार किया जाता है तो उसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार होता है दो देशों के बीच में किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए सोलह नंबर का, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सोलह नंबर का प्रश्न आपका क्या है कि सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है ना। तो देखिए आपको बताना है कि जो कोई भी देश है उसमें किस आधार पर उसका विकास होता है, ठीक है। प्रति व्यक्ति आय को देखा जाता है, औसत साक्षरता दर, लो, लोगों की स्वास्थ्य स्थिति। देखिए किसी भी देश का जो विकास तभी माना जाता है जब उस देश में प्रति व्यक्ति आय अच्छी हो, औसत साक्षरता दर यानी पढ़े लिखे लोग वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हो, वहाँ पे लोग जो है स्वस्थ हों, ठीक है, अपनी आर्थिक स्थिति अच्छी हो, तो वो सब क्या कहलाता है? वो कहलाता है कि उस देश की विकास अच्छी हो रही है। यहाँ पे देखिए ये भी ऑप्शन सही, तीनों ऑप्शन सही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि उपर्युक्त सही, तो सोलहवा का डी सही है। अगला देखिए आप सत्रह नंबर के यहाँ पे सवाल देखिए, सत्रह नंबर का सवाल आपका क्या है कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो भारत से यहाँ पे बेहतर बताना है कि किस देश की स्थिति बेहतर है। तो वहाँ पे आपका सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन सही, श्रीलंका। अगला प्रश्न अट्ठारह नंबर का देखिए, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के विभाजन का आधार किसे माना गया है? ऑप्शन है रोजगार की शर्तों को देखा जाता है, आर्थिक गतिविधि की प्रकृति, उद्यमों का स्वामित्व, उद्यमों में नियोजित श्रमिकों की संख्या। देखिए सार्वजनिक जो हुआ और निजी क्षेत्र का विभाजन जो होता है उद्यमों का स्वामित्व के आधार पर किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? सी वाला ऑप्शन सही है। अगला नंबर 19 नंबर का सवाल देखिए, 19 नंबर का क्या है? स्वयं सहायता समूहों में बचत और ऋण संबंधित अधिकतर निर्णय लिए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे देखिए स्वयं सहायक समूहों और बचत और ऋण संबंधित अधिकतर निर्णय किसके द्वारा लिए जाता है? बैंक द्वारा, सदस्यों द्वारा, गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा या इसके अलावा उपर्युक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो स्वयं सहायक समूह में जो बचत होता है और ऋण संबंधी अधिकतर जो निर्णय लिया जाता है सदस्यों के द्वारा लिया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बीसवां नंबर देखिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन किस क्षेत्र की गतिविधियां कहलाती है? ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है आपका, आपका कह रहा है कि एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया, प्राकृतिक प्रक्रिया से, जैसे कृषि है, कृषि कार्य करना हुआ, फल, फल आपको मिल रहा है, ये किस क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है? ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या सूचना प्रौद्योगिकी। देखिए आप प्राकृतिक प्रक्रिया के द्वारा, जैसे फल आपको प्राकृतिक माध्यम से मिल रहा है, तो ये सभी जो आते हैं आपके प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये था आपका 20 बहुविकल्पीय प्रश्न। अब चलिए आपको बताते हैं कि बोर्ड की एग्जाम में किस प्रकार का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, देखिए आपके सामने खंड ब है जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे। टोटल कितने नंबर का रहेंगे? 50 नंबर का वर्णनात्मक प्रश्न रहता है। देखिए जितने भी प्रश्न बता रहा है इसी टाइप से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। देखिए 21 नंबर का सवाल क्या है, इन सभी सवालों को आपको बता देते हैं, आप एक बार प्रश्न को देख लीजिए। आपको जो मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न है आपको मानचित्र में भर के बताएंगे। देखिए पहला सवाल क्या है कि ऑटो वान बिस्मार्क को जर्मनी के एकीकरण का जनक क्यों कहा जाता है? दो कारण लिखिए। ये देखिए टोटल 4 नंबर का प्रश्न रहेगा और टोटल कितने शब्दों में लिखना है? 80 शब्दों में लिखना है। इस तरह से आपको अथवा में भी करके देखा कि कॉर्न लॉ के निरस्त होने के बाद ब्रिटेन की खाद्य समस्या का हल किस प्रकार हुआ, स्पष्ट कीजिए। ये भी टोटल आपका 4 नंबर में। देखिए जब अथवा देने का मतलब होता है कि दो प्रश्न में से केवल एक ही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहता है। ठीक है, तीन प्रश्नों को जितने भी बता रहे हैं इन प्रश्नों को एक जगह लिख के सभी प्रश्नों को अभी से आप तैयार करना स्टार्ट कर दीजिए। देखिए अगला प्रश्न क्या है कि भारत में जाति प्रथा का राजनीतिक एवं समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, पड़ रहा है, या अथवा में दिया है कि लोकतांत्रिक शासन एक उत्तरदायी शासन होता है, उदाहरणों सहित उत्तर लिखिए। ये देखिए चार नंबर का प्रश्न आपका है। इन दोनों प्रश्नों में से एक ही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहता है। आपको जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि 2025 में बोर्ड का एग्जाम आपका होने वाला है, उसमें सामाजिक विज्ञान से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं, इसीलिए ये प्रश्न पत्र आपको दिखा रहे हैं और इसमें जितने भी प्रश्न आपका है बता रहे हैं। देखिए तेईस नंबर का जो आपका प्रश्न है कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ है, अथवा में है कि भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण के प्रभाव पर टिप्पणी लिखी। ये भी देखिए चार चार नंबर का है, ठीक है। तो जितने भी अथवा वाला सवाल रहेंगे तो जब भी आपका अथवा रहेगा तो उन दोनों प्रश्नों में से एक प्रश्न आपको करना रहता है। अगला देखिए, विकास मापने का यूएनडीपी का मापदंड किन पहलुओं में विश्व बैंक के मापदंड से अलग है, अथवा में देखिए अथवा में दिया है, चाहे ये प्रश्न आ रहा कीजिए या अथवा में देखिए दीजिए क्या है, तृतीय क्षेत्रक अन्य क्षेत्रकों से कैसे भिन्न है, सो उदाहरण व्याख्या कीजिए। टोटल चार नंबर का ये प्रश्न रहता है। तो देखिए यहाँ पे आपको जितने भी प्रश्न पता हैं सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार कीजिए। अगला देखिए वर्णनात्मक जो सेकेंड है लगभग डेढ़ सौ शब्दों में आपका आंसर देना रहेगा। यह भी प्रश्न आप देख लीजिए कि आपके बोर्ड के एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। पच्चीसवां नंबर देखिए कि जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में संक्षिप्त आपको टिप्पणी लिखना है। टोटल ये जो प्रश्न रहते हैं टोटल छः नंबर का रहते हैं, ठीक है। अथवा में यह प्रश्न आ रहा है तो कीजिएगा, अन्यथा आपका देखिए क्या है कि भारत की स्वतंत्रता संघर्ष में गांधी जी के योगदान का मूल्यांकन कीजिए, टोटल छः नंबर। तो इन दोनों प्रश्नों में से एक ही प्रश्न आपको तैयार करना है और यही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहेगा। अगला देखिए छब्बीस नंबर का कि संघवाद की किन्हीं चार विशेषताओं का वर्णन कीजिए, अथवा में है लोकतंत्र की किन्हीं दो चुनौतियों का वर्णन कीजिए। दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न आपको करना रहता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देख लीजिए आप। देखिए सत्ताईस नंबर का प्रश्न जो है कि भारत में वन्य जीव संरक्षण के उपाय सुझाइए, टोटल छः नंबर का है। अथवा हम देखिए क्या दिया है, क्या भारत में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल है, व्याख्या करना रहता है आपको। इसके बाद देखिए अट्ठाईसवां ना मनरेगा जो 2005 आया था उसके उद्देश्यों की व्याख्या करना है कि मनरेगा जो आया है उसका मुख्य रूप से क्या उद्देश्य है। अथवा में उन तीन कारकों की व्याख्या कीजिए जिनके द्वारा उपभोक्ता उपभोक्ता का बाजार में शोषण किया जाता है, टोटल छह। तो देखिए आपको वर्णनात्मक फर्स्ट और वर्णनात्मक सेकंड में किस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, सभी प्रश्नों को आपको बताए हैं। अब चलिए आपको मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है उन सभी प्रश्नों को आपको मानचित्र पे भर के बताते हैं कि आप मानचित्र बोर्ड के एग्जाम में कैसे भरेंगे, ठीक है। देखिए उनतीस का क है, ठीक है। निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पर इस चिन्ह माने कि गोला बना इस डॉट चिन्ह द्वारा दिखाना है।
देखिए, सही नाम और सही अंकन के लिए एक बटा के दो, एक बटा के दो अंक निर्धारित मिलेगा आपको, माने कि एक नंबर प्रत्येक प्रश्न पे एक एक नंबर मिलेगा। टोटल जो क है उससे पांच प्रश्न आपके पूछे गए हैं। तो देखिए इसको मानचित्र ये आपके सामने है, इसी मानचित्र पे आपको भर के बताएंगे। अब देखिए पहला प्रश्न आपका है कि वह स्थान जहां पूर्ण स्वराज की मांग, ठीक है, का प्रस्ताव पारित हुआ था, यानी पूर्ण स्वराज का मांग कहाँ से प्रस्तावित हुआ था। देखिए इसका जवाब आपको पता होना चाहिए। चलिए आपको बता देते हैं, इन सभी प्रश्नों को एक जगह लिख के आप इन सभी प्रश्नों को एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। तो वह स्थान जहाँ पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पारित हुआ था कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था लाहौर में। कहाँ हुआ था ये? लाहौर। अब देखिए अब लाहौर आपको भरना है, ये मानचित्र आपके सामने है। आपको पता होगा कि वर्तमान समय में आपका लाहौर कहाँ पे है, तो ये है आपका पाकिस्तान में। तो लाहौर देखिए यहाँ पे आपका पड़ता है लाहौर, इस तरह भर के इस तरह डॉट बना दीजिएगा और यहाँ पे लिख दीजिएगा आपका लाहौर। क्या लिखेंगे? लाहौर। और यहाँ पे किस नंबर का प्रश्न है, ये प्रश्न नंबर डालना मत भूलिएगा, उनतीस का क का पहला है, यहाँ पे ये लिखना मत भूलिएगा, उनतीस क का पहला नंबर, ये लिखना तो मत भूलिएगा, उनतीस का का पहला ये लाहौर है। भर लिए पाकिस्तान में, आप सभी को पता है कि लाहौर पाकिस्तान में इस समय वर्तमान समय में है। अब देखिए अगला क्या है कि वह स्थान जहां किसी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया था, स्थगित किए थे। तो आपको बताना है कि महात्मा गांधी जी ने जो असहयोग आंदोलन लगाया था, असहयोग आंदोलन जो किए थे, वो किस कारण से घटना को क्या कर दिया, स्थगित कर दिया था। तो देखिए ये था आपका चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, चौरी चौरा, ठीक है। और चौरी चौरा कहाँ पे पड़ता है? तो आपका गोरखपुर में पड़ता है। तो चौरी चौरा जो हत्याकांड हुआ था उसके बाद महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का स्थगित कर दिया था। तो देखिए आपको भरना है ये चौरी चौरा। देखिए मानचित्र में कैसे भरेंगे, तो देखिए चौरी चौरा आप सभी को पता होगा कि गोरखपुर आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और ये है आपका मानचित्र देखेंगे तो ये है आपका उत्तर प्रदेश। देखिए फ्रेंड्स, अभी तक आप मानचित्र में सभी राज्यों को नहीं जान रहे हैं कि कौन सा राज्य कहाँ पे है, तो आपके लिए एक वीडियो बना के अपलोड कर दिए हैं जिसमें आप सभी को बताएं हैं कि भारत में कौन कौन सा राज्य कहाँ पे है, सभी को डिटेल में भर के बताएं। यदि आप नहीं देखे हैं तो आप जाके वीडियो को पहले आप ज़रूर देख लीजिए। देखिए यह है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में यहाँ पे पड़ता है आपका गोरखपुर और यहाँ पे क्या करेंगे, लिख देंगे उनतीस क का कौन सा नंबर है, सेकंड वाला है ना, सेकंड भर लीजिए और यहाँ पे लिख दीजिए चौरी चौरा, चौरी चौरा भर लिए चौरी चौरा। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए आप, देखिए यहाँ पे क्या है आपका अगला नंबर का, वह स्थान जहाँ 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, यानी 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था कलकत्ता में।
ठीक है। अब देखिए कलकत्ता भरना है तो अब कलकत्ता आपको पता होना चाहिए कहाँ पे है। तो देखिए ये है आपके सामने मानचित्र, और कलकत्ता जो पड़ता है आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है। देखिए ये है आपका मानचित्र में पश्चिम बंगाल, यहाँ से आप क्या कीजिए ऐसे कर लीजिए और यहाँ पे लिखिए उनतीस क का कौन सा नंबर है, थर्ड नंबर है, और यहाँ पे क्या भरना है, कलकत्ता भर दीजिए, कलकत्ता। ठीक है, इस तरह आप कलकत्ता मानचित्र में भर दीजिएगा। अगला देखिए, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था। सूती मिल श्रमिकों ने कहाँ पर सत्याग्रह किया था? तो ये किया था आपका अहमदाबाद। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप लिख लीजिए, अहमदाबाद। ठीक है, अहमदाबाद लिख लिए। अब इसे देखिए मानचित्र में भरना है तो अब अहमदाबाद पता होना चाहिए कि है कहाँ पे। तो अहमदाबाद आपका जो पड़ता है गुजरात में पड़ता है, और गुजरात है कहाँ पे? तो देखिए ये वाला जो है नक्शा, ये आपका पड़ता है गुजरात। गुजरात में यहाँ पे पड़ता है आपका अहमदाबाद, और ऐसे लिखिएगा उनतीस क का कौन सा नंबर है, चौथा नंबर है, चौथा नंबर, और यहाँ पे लिखिए अहमदाबाद, अहमदाबाद। ठीक है, ये भर लिया आप। इसी तरह मानचित्र को भरना है आपको बोर्ड के एग्जाम में। देखिए अगला, वह स्थान जहाँ सर्वप्रथम नमक बनाया गया था, कहाँ से बनाया गया था नमक? तो डांडी से बनाया गया था। अब ये डांडी पड़ता कहाँ पे है? तो ये भी आपका गुजरात में पड़ता है। ये है आपके सामने मानचित्र। मानचित्र में देखिए आपका डांडी यहीं पे, इसी के आस पास में डांडी पड़ता है। तो इस तरह खींच के लिख दीजिए उनतीस का, का कौन सा पाँचवा नंबर है, यहाँ पे लिख दीजिए डांडी। ठीक है, तो जिस प्रकार से आपको पता है इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र के सवालों को भरना रहता है। आप सभी को जितने भी पेपर, चाहे गणित का हो, चाहे आपका सामाजिक विज्ञान हो, हिंदी हो, कला हो, जितने भी आपके पेपर है, सभी पेपर आपको वायरल जो पेपर है कराएंगे। आप वीडियो को बस इसी तरह देखते रहिए, ठीक है, और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला देखिए उनतीस का ख है, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखाचित्र में चिन्ह द्वारा सही दर्शाइए। सही नाम और सही अंकन के लिए एक बटा के दो, एक बटा के दो अंक निर्धारित किया गया। कहने का मतलब ये भी आपका कितने नंबर का प्रश्न है, पांच प्रश्न है, पांच नंबर का है, यानी एक प्रश्न एक नंबर का है। अब देखिए आपको इस प्रकार से एक और मानचित्र रहेगा, दो मानचित्र रहेंगे, दोनों मानचित्र में इस तरह आपको भरना रहेगा। तो चलिए आपका पहला प्रश्न जो है, भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम ट्रिपल एस चिन्ह द्वारा दिखाना है। देखिए भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, एक तारापुर है, चलिए बता दें तारापुर, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, इसके अलावा नरौरा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तारापुर पड़ता कहाँ पे, तारापुर पड़ता है आपका महाराष्ट्र में। अब देखिए महाराष्ट्र में भरना है तो कैसे भरेंगे, तो आपको पहले पता होना चाहिए कि महाराष्ट्र है कहाँ पे। तो देखिए ये वाला जो मानचित्र है, ये वाला जो है, यह है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में यहाँ पड़ता है तारापुर, और कैसे ट्रिपल एस के द्वारा दिखाना है, यहाँ पे आप लिख सकते हैं उनतीस ख का कौन सा नंबर है, पहला है, और यहाँ पे लिखिए तारापुर, तारापुर। ठीक है, भर लिया आप मानचित्र। अब भरने के बाद आप देखिए अगला प्रश्न, इस राज्य का एक गन्ना उत्पादक क्षेत्र का नाम इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो गन्ना उत्पादक आप सभी को पता है कि आपका जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गन्ना का उत्पादन होता है। अब मानचित्र पे देखिए इसे भरना है, कैसे भरेंगे? तो पहले देखिए उत्तर प्रदेश है कहाँ पे, यह है आपका उत्तर प्रदेश। यहाँ पे आपका क्या पड़ता है, उत्तर प्रदेश गन्ना, इस तरह देखिए चिन्ह के द्वारा दिखाना है, ठीक है। यहाँ पे कौन सा है, उनतीस ख का सेकंड वाला है और सेकंड में क्या भरना है, उत्तर प्रदेश, ये भर दीजिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश भर लिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा आवाज़ हो आ रहा होगा इसमें, तो इसमें फ़िलहाल में बारिश स्टार्ट हो गया इसलिए इसमें कुछ आवाज़ आ रहा होगा, तो उसके लिए थोड़ा सा सॉरी आप सभी से। अब देखिए अगला क्या है कि सलाल बांध चिन्ह द्वारा राज्यों के नाम सही दिखाना है। अब जहाँ सलाल बांध इसको इस प्रकार से दिखाना है, कहाँ पे दिखाएंगे? देखिए सलाल बांध जो पड़ता है आपका हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर की इस सीमा पर पड़ता है। इस तरह आप सलाल बांध यहाँ पे दिखाइएगा, यहाँ पे पड़ता है आपका सलाल बांध। यहाँ पे क्या है आपका उनतीस ख का थर्ड नंबर है, ये थर्ड नंबर कर लीजिए और यहाँ पे लिख लीजिए सलाल बांध, सलाल बांध, ये क्या भरे हैं आप, सलाल बांध पड़े हैं भरे, ठीक है। फिर थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, बारिश तेज हो रही है इसके वजह से हो सकता है आवाज़ थोड़ा कम आ रहा हो। अगला देखिए दक्षिण भारत की एक नदी चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो दक्षिण भारत में आप क्या दिखाएंगे, कावेरी नदी दिखा दीजिए, कावेरी नदी। अब देखिए कावेरी नदी कहाँ पे पड़ता है, तो ये है आपके सामने मानचित्र, और कावेरी नदी आपका लगभग तमिलनाडु की साइड पड़ता है। यहाँ पे आप क्या कर दिए, कावेरी नदी इस तरह चिन्ह के द्वारा दिखाना है, ऐसे इस चिन्ह के द्वारा दिखा दीजिएगा और इसको खींच के यहाँ पे लिख दीजिएगा उनतीस ख का कौन से नंबर का है, चौथा नंबर, चौथा नंबर का है, ये चौथा नंबर है। यहाँ पे कावेरी नदी दिखा दीजिए, ये दक्षिण भारत में है, ठीक है। दक्षिण भारत का मतलब नीचे वाला भाग दक्षिण भारत है, ऊपर वाला भाग उत्तर भारत है ना, तो इस तरह होता है। इधर का पूर्वी भारत है, इधर का पश्चिमी भारत है, आप सभी को पता होगा। अभी नहीं पता हो तो मानचित्र वाला जो सवाल है आपको कराएं उसको जरूर आप एक बार कर लीजिए। अगला देखिए राजस्थान का राजधानी चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो राजस्थान की राजधानी कहाँ पे है, तो जयपुर। राजस्थान की राजधानी क्या है, जयपुर है। अब इसको मानचित्र के द्वारा दिखाना है, तो ये देखिए आपका मानचित्र है। राजस्थान है कहाँ पे, ये है आपका मानचित्र में राजस्थान। राजस्थान में चिन्ह द्वारा देखिए, इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो यहाँ पे भर लीजिए जयपुर। क्या भरना है, जयपुर। ये उनतीस का ख है और ख का कौन सा लास्ट सवाल पांचवा नंबर का है। तो इस तरह आपको सभी को मानचित्र वाले सवाल जो आपके हैं आपको हल करके बताएं कि मानचित्र में आपको कैसे हल करना है। तो ये आपका सामाजिक विज्ञान का संपूर्ण पेपर था। इसी प्रकार के आपको 2025 में क्या है, 2025 में जो आपका बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है सामाजिक विज्ञान के पेपर इसी तरह का आने वाला है। इन सभी पेपरों को आप ज़रूर हल कर लीजिए और जितना भी पेपर आपको कराएंगे उन सभी पेपरों का संपूर्ण सॉल्यूशन आप ज़रूर देखिए। आप बार बार पेपरों का सॉल्यूशन देखते रहेंगे तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 परसेंटेज आसानी से ला सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।